paposh nagar ki suchi kahani.
Welcome to my listeners. ये स्टोरी मुझे karachi से मिस्टर आसिफ ने भेजी है। मिस्टर आसिफ कहते हैं कि ये 2022 की बात है जब karachi के पापोश में एक बहुत बड़ी बिल्डिंग बनी जो 15 फ्लोर पर मुश्तमिल थी। मेरी कुछ सेविंग भी थी और मुझे न्यू बिल्डिंग में रहना बहुत पसंद था और मेरी ख्वाहिश थी कि मैं टॉप फ्लोर पर रहूं। आज तक मैं अपनी फैमिली के साथ पुरानी ही बिल्डिंग में रहा हूँ। ज़िंदगी को धक्का देते हुए जैसे तैसे गुजार ली, मगर अब मैंने सोचा कि जब मेरे बजट में ही मिल रहा है ये अपार्टमेंट तो क्यों ना मैं ले लूँ। मैं टॉप फ्लोर में न्यू बिल्डिंग में एक अपार्टमेंट ले लूँगा और मैंने ऐसा ही किया। मैंने अपनी वाइफ और अपनी माँ को सरप्राइज़ दिया। मेरी वाइफ और माँ बहुत खुश हो गए। हमने अपने घर को बहुत दिल से सजाया था। हम अब रहने भी लग गए थे। 15 फ्लोर पर तो बस हम ही रहते थे, क्योंकि ये न्यू बिल्डिंग थी तो ज़्यादा लोग यहाँ पर शिफ्ट नहीं हुए थे अब तक। और 12 फ्लोर से 15 फ्लोर तक तो बिल्कुल ही खाली था और हम 15 फ्लोर पर थे। तो हम बहुत खुश थे कि अचानक हमें पता चला कि मेरी एक खाला जो हैदराबाद में रहती हैं उनकी अचानक से डेथ हो गई है, जिनका सिर्फ एक ही बेटा था जिसका नाम था नदीम। खालू का तो बहुत पहले ही खालू अल्लाह को प्यारे हो गए थे, लेकिन अब बस एक बेटा ही था। तो हमने ये फ़ैसला किया कि हम अपने खाला के बेटे को अपने साथ ही रखेंगे जिसका नाम नदीम है। हमने ऐसा ही किया। आहिस्ता आहिस्ता नदीम भी हमारे साथ सेट हो गया और karachi की रौनकों में अपना गम भुलाने की कोशिश करता रहा। एक रात जब हमने प्लान किया कि हम बाहर जाकर डिनर करेंगे, हमने ऐसा ही किया। जब हम डिनर करके घर वापस आए तो घर को देखा तो घर तो पूरा उथल पुथल हुआ हुआ था। कचरा डस्टबिन से बाहर था और जगह जगह फैला हुआ था और इस कदर बदबू थी कि सांस लेना मुश्किल हो रहा था। सोफे से कुशन से पूरा फोम बाहर निकला हुआ था, पूरी कपबोर्ड से कपड़े बाहर निकले हुए थे। हमें ये सब देखकर तो बहुत हैरानगी हो गई और हमने फ़ौरन वॉचमैन को बुलाया और दिखाया कि ये सब क्या हुआ है, तुम क्या ड्यूटी पे सोते रहते हो जब चोर आया और घर पर ये सब कुछ करके चला गया। वॉचमैन ने कहा कि पहले आप अपने पैसे और ज्वेलरी चेक कर लो कि कितने कम या ज़्यादा हैं या फिर हैं भी या नहीं। मेरी मम्मा ने जब चेक किया और चेक करके बताया कि सामान तो पूरा है, कुछ भी मिसिंग नहीं है। हैरानगी इस बात की थी कि पैसे और जेवर भी बाहर गिरे हुए थे कबोर्ड से।
खाली थी बिल्कुल कबोर्ड, मगर फिर कुछ मिसिंग क्यों नहीं था? जो भी चोर आया था वो इतनी चेकिंग के बाद कुछ भी लेकर नहीं गया। हमने वॉशरूम में जाकर सीसीटीवी कैमरा देखा और जब हमने कैमरा देखा तो हमें ये और भी ज़्यादा हैरानगी हो गई कि हमारे घर पर तो कोई गया ही नहीं। हम लोग तो बहुत परेशान हो गए थे। जैसे तैसे हमने इस बात को भुलाने की कोशिश की थी कि फिर कुछ ऐसा हो गया कि हमें समझ आया कि ये कुछ और नहीं, कुछ और ही बात है जो पुरअसरार है। एक दिन मेरे घर वाले दोपहर को सो रहे थे कि उन्होंने मुझे फ़ोन, ऑफिस में फ़ोन किया और फ़ोन करके बताया कि हम दोपहर में सो रहे थे कि अचानक फर्नीचर की बहुत शोर फर्नीचर का होने लग गया। बहुत शोर से खिसकाने की आवाज़ें आना शुरू हो गई और इतनी शदीद खिसकाने की आवाज़ें थीं कि मम्मा ने बाहर निकलकर फ्लोर देखा कि कौन शिफ्ट कर रहा है घर। तो मैं उनको कहूँ थोड़ा तो आराम से शिफ्ट करो, इतना शोर हो रहा है, थोड़ा तो आराम से करो शिफ्टिंग। मगर जब फ्लोर पे देखा तो कोई भी नहीं था। तो मम्मा ने वॉचमैन को फ़ोन करके पूछा कि किसकी शिफ्टिंग हो रही है, फर्नीचर की बहुत तेज़ तेज़ आवाज़ आ रही है। वॉचमैन ने कहा कि कोई शिफ्टिंग नहीं हो रही। पता नहीं क्या सोच के वॉचमैन ने कहा कि मैं अभी ऊपर आ रहा हूँ। वॉचमैन को भी डर तो लग ही रहा था क्योंकि एक हादसा पहले हो चुका था। वॉचमैन ने जब आकर ऊपर आकर देखा तो वो हैरान हो गया कि फर्नीचर की खिसकाने की और इतने शोर की इतनी तेज़ तेज़ आवाज़, ये कहाँ से आ रही है आवाज़, जबकि ट्वेल्व फ्लोर से फिफ्टीन फ्लोर तक तो बिल्कुल खाली था और किसी की शिफ्टिंग भी नहीं हो रही थी। ये सिर्फ फिफ्टीन फ्लोर का हमारा ही अपार्टमेंट था जिसके अंदर से आवाज़ें आ रही थी और इतनी आवाज़ें कि जिन आवाज़ों की वजह से विंडो के जो शीशे हैं वो भी जगह जगह से चटक गए थे। अभी यही सब चल रहा था कि खाला का बेटा नदीम ज़ोर ज़ोर से चीखने लग गया। जब मम्मा ने उसको पूछा कि तुम क्यों चीख रहे हो, क्या बात हो गई है, तो वो डरते डरते बोलने लगा कि एक लड़की दिखी मुझे, बहुत अजीब सी थी और वो मेरे रूम में आई थी और वो बोल रही थी कि अगर अपनी ज़िंदगी चाहते हो तो यहाँ से भाग जाओ वरना मारे जाओगे। मेरी मम्मा ने थोड़ा परेशानी में बोला कि नदीम बेटा अभी मुश्किलें और कम हैं जो अब ये ऐसी बातें कर रहे हो तुम, थोड़ा वेट करो। नदीम रोने लग गया और वो इस कदर डरा हुआ था कि उसको देखकर मेरी मम्मा मजबूर हो गई उससे पूछने के लिए कि नदीम अच्छा बेटा आप थोड़ा वेट करो, मैं कुछ करती हूँ, आप डरो मत, मैं हूँ आपके साथ।
और मेरी मम्मा ने मुझे फ़ोन किया और उन्होंने बोला कि आज जितनी जल्दी हो सके घर आ जाओ। मैंने कहा कि ठीक है। karachi में अक्सर लाइट चली जाती है और जब मैं शाम को जब लाइट चली गई तो मम्मा अभी टॉर्च ऑन करने ही वाली थी कि उससे पहले मैं घर पहुंचा। तो मम्मा ने टॉर्च ऑन करते हुए कहा कि आ गए आसिफ बेटा? मैंने कहा कि जी मम्मा, आप फ़िक्र ना करो, सब ठीक हो जाएगा, हम ये घर ही छोड़ देंगे। मम्मा ने कहा कि बेटा इतनी मुश्किलों से घर लिया है, हम क्यों छोड़ेंगे घर? मैंने कहा कि घर छोड़ना ही पड़ेगा। इतने में डोर नॉक हुआ। मम्मा ने जाकर डोर खोला तो मैं वहाँ पर आया हुआ था। मम्मा ने जैसे ही मुझे देखा तो उन्होंने कहा कि आसिफ बेटा तुम? मैंने कहा कि क्या हुआ मम्मा? मम्मा ने कहा कि तुम अगर अभी आए हो तो अंदर कौन है? जब अंदर आकर देखा तो कोई भी नहीं था। मतलब कोई ऐसा था जो मेरे रूप में आकर मम्मा को ये समझाने की कोशिश कर रहा था कि हमें ये घर छोड़ देना चाहिए। मम्मा को सब समझ आ गया था। मम्मा ने बोला, बहुत हो गया, हम ये घर क्यों छोड़ेंगे, ये घर हमारा है। <laughs> वैसे भी मेरी मम्मा ज़रा स्ट्रांग है। हमें अब सारी हकीकत समझ में आ रही थी। नेक्स्ट डे नदीम एक जगह पर बैठा हुआ था, घर के एक कोने में बैठकर, और वो अजीब अजीब सा बिहेव कर रहा था। अचानक से वो बहुत ज़्यादा डर गया। मैंने उसको पूछा कि क्या हुआ नदीम? नदीम ने कहा कि आसिफ भाई प्लीज़ मेरी बात मानो, यहाँ से चलते हैं, वरना वो मुझे नहीं छोड़ेगी। अब नदीम बहुत डर डर डरा डरा रहता था। एक दिन नदीम वॉशरूम से बाहर निकला तो उसको देखकर मम्मा हैरान रह गईं, क्योंकि उसने अपने सारे सर के बाल शेव कर लिए थे और कुछ अपने आप से ही बातें करना शुरू कर दिया था। हमने बहुत उसको हौसला दिया क्योंकि उसने वैसे भी रिसेंटली उसने अपनी माँ को खोया था। बच्चा डर गया था। हमारे पूछने पर उसने हमें बताया कि लड़की ने कहा है कि अपने बाल काट लो वरना मैं तुम्हें मार डालूंगी। अब तो मम्मा ने भी कह दिया था कि नदीम, जो कुछ चल रहा है वो बहुत ज़्यादा है और वो बर्दाश्त के लायक बिल्कुल भी नहीं है। तुम कुछ भी करो, घर बेचने की तैयारी करो।
मैं घर बेचना नहीं चाह रहा था। मैंने उस वक्त तो मम्मा को बोल दिया कि ठीक है ठीक है बोलकर टाल दिया था। एक दिन रात को ज़ोर ज़ोर से नॉक करने की आवाज़ आई। मैं नींद में था तो नींद में जाकर डोर खोला तो देखा तो कोई भी नहीं। मुझे लगा कि मैं नींद में हूँ, इसलिए मैंने बिला वजह जाकर डोर मैंने खोल दिया, कोई भी नहीं है, ऐसा मैं एज्यूम कर रहा हूँ नींद में। जैसे ही डोर बंद करके वापस मैं मुड़ा तो दोबारा से डोर नॉक हुआ। मैंने फ़ौरन दरवाज़ा खोला और देखा तो फिर से कोई नहीं। अभी मैं दोबारा बंद ही मैंने किया था डोर, मतलब मैं अभी तक मुड़ा नहीं था, तो डोर ज़ोर ज़ोर से नॉक हुआ। मैंने डोर के होल से देखा तो बाहर तो कोई भी नहीं था, मगर डोर धड़ाधड़ बजे जा रहा था। मुझे बहुत डर लगा। अभी मैं कुछ समझ पाता कि अचानक मैंने एक चीख की आवाज़ सुनी। ये चीख नदीम की थी। मैं जैसे ही नदीम के रूम में भागा गया और मैंने कहा कि नदीम, नदीम कहाँ हो, क्या हुआ है? इतने में घर वाले भी उठ गए और सब नदीम के रूम में आ गए। नदीम के रूम की विंडो खुली हुई थी। जैसे ही विंडो से नीचे झांका, उफ, मैं बता नहीं सकता कि मैंने नदीम को किस हालत में देखा था। नदीम ने सुसाइड कर ली थी। नदीम की वो कटी पटी बॉडी जिसको मैं समेटने में नाकाम हो गया था, क्योंकि मेरा अपार्टमेंट फिफ्टीन फ्लोर पर था। तो आप खुद ही सोच लें कि क्या हुआ होगा। हमारे घर में मातम सा हो गया था। रूम की सफाई के वक्त नदीम की डायरी मिली। उसमें लिखा हुआ था कि आसिफ भाई, आप घर चेंज नहीं करना चाहते। जो लड़की यहाँ पर रहती है उसने मुझे बताया है, वो मुझे मार डालेगी। कई बार उसने मुझे गला, मेरा गला दबाने की कोशिश भी की है। उसको नहीं पसंद कि हम यहाँ पर रहते हैं। आप क्यों घर नहीं चेंज कर रहे? वो लड़की हर वक्त गुस्से में रहती है और हर वक्त मुझे नज़र आती रहती है। मैं पागल हो रहा हूँ। कई बार तो वो लड़की मेरी मम्मा के रूप में भी सामने आई है और मुझे बोलती है कि इस विंडो से जंप मारो। मुझे मजबूर करती है। मेरी जान ख़तरे में है। ये सब पढ़कर मैं बहुत पछताया। समझ नहीं आ रहा था कि क्या करूं। जो हमारा नुकसान होना था वो हो गया था।
मेरे घर ना छोड़ने की ज़िद ने नदीम की जान ले ली थी। मैं अपना ज़रूरी सामान लेकर वहाँ से निकल गया। वो घर अभी भी बंद है, ना तो वो बिक रहा है और जो भी पार्टी आ रही है और कीमत पर एग्री भी कर जाती है, मगर वो दोबारा से पार्टी आती ही नहीं है। क्या करूं, मुझे शिफ्ट होना पड़ा। मैं दोबारा से किराए के मकान में शिफ्ट हो गया। अब तो ज़रा ज़रा सी बात पर मैं चौंक जाता हूँ। नॉर्मल ज़िंदगी हमारी ख़त्म हो गई है। इसमें बहुत बातें ऐसी भी हैं जो मैं फ़िल्टर कर रहा हूँ, जिनको बताना ज़रूरी नहीं है और आप लोगों का सुनना ज़रूरी नहीं है। मकसद सिर्फ हादसा बताना है। बस इतना कहना चाहता हूँ कि कोई भी ज़िद वो ठीक नहीं है। ज़िद कोई सी भी हो, ज़िद आपको बर्बाद कर ही देती है, चाहे वो किसी भी चीज़ के लिए हो। PAPOSH NAGAR हमारे लिए भयानक साबित हुआ।